थल सेना उप प्रमुख जनरल bs raju से बात की हमारे संवाददाता ने, सुनिए।
हमारे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए मौजूद हैं Vice Chief of Army Staff B S Raju. Sir, जिस तरीके से युवा अलग अलग जगहों पर, चाहे रेलवे स्टेशन हो, वहां पर हंगामा कर रहे हैं, आखिर वो इस योजना को, जो अग्निपथ योजना है, उसको समझ क्यों नहीं पा रहे हैं? आप इसको कम शब्दों में किस तरीके से देश के युवाओं को समझाएंगे?
ये बहुत अच्छा सवाल है और मैं ये कहना चाहता हूँ कि मोटे तौर पे अग्निपथ की स्कीम के बारे में तकरीबन जानकारी है। अगर कई आ, उनकी सोच विचार में अगर कोई कंफ्यूजन अगर है तो वो है कि चार साल के बाद क्या होगा, क्योंकि आपको जानकारी है कि सब अग्निवीर बन कर, बन, बन करके भर्ती होंगे और चार साल के बाद जो पच्चीस परसेंट हम परमानेंट कैडर के अंदर रखेंगे और पचहत्तर परसेंट वापस सोसाइटी के अंदर जाएंगे। और मैं ये कहना चाहता हूं कि चार साल के बाद एक अग्निवीर को बिना कोई संकोच सोसाइटी के अंदर जाने की जरूरत है, इसलिए क्योंकि उसको पहले चीज जब चार साल की चार साल के अंदर उसको तकरीबन ग्यारह पॉइंट सेवन टू लाख रुपीस तनख्वाह मिलेगा चार साल के अंदर, और उसके साथ साथ तकरीबन ग्यारह पॉइंट सेवन वन लाख सेवानिधि पैकेज मिल रहा है। सो, इस पैसे के साथ ये जो सेवानिधि पैकेज है या खुद वो इमीडिएटली ड्रॉ कर सकता है या उसको बैंक में रख के तकरीबन अट्ठारह पॉइंट दो लाख रुपए लोन ले सकता है। सो, कहने का मतलब है गवर्नमेंट उसको ऐसा पैकेजिंग किया है कि अगर कोई खुद एक धंधा चालू करना चाहता है तो कर सकता है। यही अग्निवीर अगर आगे पढ़ाई करना चाहता है, सो ये जो ग्यारह लाख रुपए लेके वो अगला अपना ग्रेजुएशन कर सकता है और अलग दिशा में जा सकता है। और साथ साथ में मैं बताना चाहता हूं कि कई स्टेट गवर्नमेंट्स है, हमारे जो होम मिनिस्ट्री है सी ए पी एफ के लिए भर्ती बोला है, कई स्टेट गवर्नमेंट ने बोला है कि उसको पुलिस के अंदर भर्ती के लिए उसको अलग रिजर्वेशन करेंगे। जैसे अभी मैं बात कर रहा हूँ, कई इंडस्ट्रीज एश्योरेंस दिया है, महिंद्रा टेक है, एल एंड टी है, ऐसा कई कंपनियों ने बोला है कि हम ऐसा नौजवान चाहते हैं जो यंग हो, डिसिप्लिन्ड हो, लॉयल हो, फिजिकली फिट हो और सही एटीट्यूड हो। उस टाइप के आदमी आज का दिन में बहुत डिमांड में है। सो मैं समझता हूं कि जो अग्निवीर है ये सब क्वालिफिकेशन को मीट करता है। सो मैं चाहता हूं कि जो अग्निवीर अलग अलग जगह में है, जो नौजवान अलग अलग जगह में है, मेहरबानी करके आप अपना शहर जाइए, गांव जाइए। इस रिक्रूटमेंट रैली जो अगली दो दिन में हम अनाउंस करने वाला है और प्रक्रिया जो अभी अनाउंस करेंगे उसके बाद कुछ ही हफ्तों के अंदर रिक्रूटमेंट रैली अभी अलग अलग जिला में चालू हो जाएगा, उसके लिए तैयारी करिए। और क्योंकि कंपटीशन काफ़ी होगा, मैं चाहता हूं कि ट्रेनिंग करिए और अग्निवीर बन के आइए और अग्निवीर बन के आने के बाद चार साल देश की सेवा करिए और उसके बाद कुछ नफरी रहेगा, कुछ नफरी जो बाहर जाएगा उसके लिए कई दरवाजे खुले रहेंगे।